डेली कनेडियन न्यूस बुलिटन इन हिंदी एंड उर्दू, अउनली अट्टैक टीवी मैं हूं कौकिप पारू की सबसे पहले शामल करेंगे नीउस हैडलाइन ट्रूडो की मुश्किलाफ में इसाफा मुखालिफी ने नई वाइरल होने वीडियो के बाद ट्रूडो पर सखत तनकीद की कैनड़ा में 43 वी पार्लिमेंट का आगास होने जा रहा है नई पार्लिमेंट को मौलियाती तब्रीली टैक्स सेहत असले की रोगठाम पर काम करना होगा ग्रीन हाउस गैसो के इखराच को कम करने के इगनामात पर उन्टेरियो हकुमत की हमायत नहीं की जा सकती और डर्जरनल की नई रिपोर्ट आ गई चीन और कैनिड़ा में कशीदा तालुकाफ के बावजू चीनी कमपनी अपना रिसर्स सेंटर कैनिड़ा मौन्तकिल कर रही है अमरीकी महक्में खारच ने कहा है कि जल्म-खलील साथ तालिबान से दुबारा मुजाकराफ करेंगे जिसके लिए वो दोहा जाएंगे अमरीकी एवान नुमाइंदिगान में सदे टरॉम के मौकज़े के कारवाई जारी आईनी माहिरीन ने भी एवान नुमाइंदिगान में टरॉम के खिलाव बायाना दे दिये हैडलाइंग्स आपने जानी खबरों के तफसीर चामल करेंगे इस प्रेक के बाद करेकी साथ करेां? Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada I'm a former Canadian pak category officer and a senior case analyst and I've served the Canadian government for 16 years I provide accurate assessment on every case and I'll be happy to assist you in making Canada your home For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers and the self-employed worldwide to relocate to Canada We can help you and loved ones back home live the Canadian dream Do it once, do it right Swami Kashi Guruji का कहना है कि वो आपकी तमान समस्याओं का हल जानते हैं Swami Kashi Guruji is a specialist in bringing back your loved ones He is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours आपके depression, family, court problems और बेशमार मसाइल के हलका दावा करते हैं स्वामी Kashi Guruji से राप्ता कीजिए 647-765-6311 647-765-6311 Address 565 Markham Road, Scarborough कुछ बात करेंगे, कैनेडीन वजीर आजम जस्टिन चूडो एक बार फिर तनकीद की जर्द में आ गए हैं चूडो के हरीफ उन्हें तनकीद का निशाना बनाने के लिए उनकी वाईरल होने वाली वीडियो पर तपसरे कर रहे हैं कैनेडा में नई पार्लिमान का आगास होने जा रहा है जब के वजीर आजम जस्टिन चूडो एक बार फिर तनकीद की जर्द में आ गए हैं चूडो के हरीफ उन्हें तनकीद का निशाना बनाने के लिए उनकी वारन होने वाली वीडियो पर तपसरे कर रहे हैं पार्लिमेंट हिल में अपने साथियों से गुफटगू में एंडियो शेर का कहना था कि ऐसे वक्त में जब कैनेडा को दीगर ममाले के साथ तालुकात बहतर करने की जरूरत है इस दौरां टूडों ने गलत इंदिखाब पेशबराना महारत की कमी और कैनेडा को कमजोर करने की कोशिश की है ब्लोक क्यों वे क्यों के राहनुमा फांसिवा बलांचे का कहना था कि टूडों के इस अमल से कैनेडा के पड़ोसी मुलक के साथ तालुकात मतास्र हो सकते हैं NDP राहनुमा जगमी सिंग ने भी टूडों को वहरूप या करार दिया उनका कहना है कि मैं टूडों के बारे में अकसर कहता रहता हूँ कि वो लोगों के सामने कुछ कहते हैं और करते कुछ हैं ट्रूडो को बकिंगम पैलिस में नेटो रहनुमाओं को दिये गए इशायी के दुरान फ्रांसी सी सदर इम्यानवल मैकरोन, बरतानवी वजीर आजम, बॉरस जॉनसन, नैधर लैंड्स के वजीर आजम मार्क रूट और मलका बरतानी की बेटी एनी के दरमियान खड़े करने की वज़ा पूछते हैं तो टूडो को ये कहते हुए सुना जा सकता है कि मैकरोन को देर इस निये हुई क्यूंकि वो चालिस मिनट से प्रेस कांफरेंस कर रहे थे, रिपोर्ट के मताबिक टूडो ने तजदीक कर दी कि इस गुफटगू का हवाला, डॉनलर्ड ट्रम का तैशुदा प्रोग्राम के बगएर बड़ी देर तक सहाफियों के सवालों के जवाबाद देने और मीडिया से तवीज गुफटगू की तरफ था, टूडो का कहना था कि आपने देखा होगा कि उनकी टीम नीचे देख रही थी, और वज़ाहत करते हुए कहा कि ये ट्र शुराती दारे ने नशर किया और उसको पौरी तोर पर पचास लाग से जायद मर्तबा देखा गया। अगास से कबल कंसरवेटिव रहनुमा एंडियो शेर का अपने क्रॉकस के रहनुमाओं से गुफटगू करते हुए कहना था कि स्कैंडल से दो चार और खसारे से चलने वाली लिबरल हकूमत से निज़ात के लिए कंसरवेटिव रहनुमत बनाएं ताके मुल्क को ठीक किया वाले अग्दामाद पर अंटेरियो हकूमत की हमायत नहीं की ज़ा सकती। पहम रिपोर्ट के मताबिक उसमें 6.3 फीसद कमी हो सकती है। रियासत कैलिपॉर्णिया के शहर सांतकलारा के नवाह में वाके सेलिकॉन वैली में वाके रिसर्ट सेंटर में 600 अफराद की मुलाजमते खतम कर दी गए थी। यह नहीं बताया गया था के कैनेड़ा में रिसर्ट सेंटर किस मुकाम पर बना जाएगा। चीनी कमपनी ने ये फैसला अमरीकी पामबदियों के तनाजर में किया है। वावे इस वक्त दुनिया में स्मार्ट पून बनाने वाली दूसी बड़ी कमपनी है। सबसे बड़ी कमपनी जुनुबी कोरिया की सामसंग है। यहां यह बाद काबले जिकर है के एक साल कबल हुआवे की सीएफो को कैनाड़ा में अमरीकी एमा पर गरिफ्तार किया गया था। अगवान अमन अमल और मुझाराद की बहाली समेथ मुझाराद की बहाली समेथ 8 सितंबर को अमरीकी सदर डॉनल टरम्प ने तालिबान की जानफ से काबल हमले की जिम्मधारी खुबूल करने के बाद अमन मुझाराद मनसूख कर दिये थे आइनी माहरी ने एवान नमाइंदगान में जारी डॉनल टरम्प के मौखज़ की कायरवाई के दौरान अपने बायानात रिकॉर्ड करा दिये आइनी माहरी ने कहा कि यूकरेन के सदर पर दबाओ डालकर सदर टरम्प ने काबल मौखज़ा काम किया अमरीकी एवान नमाइंदगान में सदर टरम्प के मौखज़ की कायरवाई चारी है आईनी माहरीन ने कहा कि यूकरेन के सदर पर दबाव डाल कर सदर टरम्प ने काबल मौखजा काम किया आईनी माहरीन ने कहा कि टरम्प का 2020 में जो बाइडन के खलाव कारवाई का कहना जर्म है ٹرامپ کو صدارتی انتخابات میں غیر ملکی مداخلت کی مزہمت کرنا چاہیے تھی ٹرامپ کا یوکرینی صدر کو کاروائی کا کہنا اختیار کا ناجائز استعمال ہے دوسری طرف امریکی صدر کا کہنا تھا کہ یوکرین کے صدر کونہوں نے جو کہا وہ امریکہ کے مفاد میں کہا تھا 21 نمبر کو بھی مواخذی کی کاروائی کے دوران گواہان نے ٹرامپ کے خلاف بیانات ریکارڈ کرائے تھے امریکی صفیر گورڈن سونڈ لینڈ نے بیان دیا کہ صدر ٹرامپ نے یوکرین پر انتخابی حریف کے خلاف تحقیقات کے لیے دباؤ ڈالا تھا یاد رہے کہ امریکی ایوان نمائندگان میں صدر ٹرامپ کے مواخذی کی تحقیقات سے متعلق کاروائی میں اس بات کا جوائزہ لیا جائے گا کہ امریکہ کے پینتالیس میں صدر ڈانلڈ ٹرامپ کو ان کے عوضے سے برخواست کیا جائے یا نہیں ڈانلڈ ٹرامپ پر الزامات ہیں کہ ذاتی مفاق کے لیے انہوں نے صدارت کے عوضے کا غلط استعمال کیا ہے اسے کے ساتھ ہی ٹیک ٹی وی کے پاکستان سٹوڈیو سے فیل وقت اتنا ہی مزید خبروں اور آپ دیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی